सबस्क्राइब करें हमारे इस यूट्टूब चेनल को और साथ ही इस घंटी को भी दबाएं और पाएं हमारे वीडियो सबसे पहले नमस्कार दोस्तों मैं मन्तोस अपने इस YouTube चेनल में आप सबी दोस्तों का मैं स्वावबत करता हूँ चलिए दोस्तों आज हम देखते हैं कि हमारा देखिये ए स्क्रीन है इसे खुण लिया गया है और हम इसे देखिए यहाँ पे हम इसका साइज लेंगे देखिए इस तरह से इसका हम साइज लेंगे और यहाँ पे जो हमारा ये एक बांधने वाला है देखिए ये इसको हम आम भासा में किलंपू बोलते हैं इसको हम इस तरह से टाइट कर देगे और देखिए आमारा जो काड है और नीचे है और देखिए इसका थोड़ा हमें साइज मेंटेन करना पड़ेगा देखिए यहाँ पे जो है इसका ये साइज का भी एक पट्टी लगाया गया है अभी फिलाल आमारा जो साइज है उदर उदर हो रहा है तो हम इसे थोड़ा फोड़ा और आगे ले लेते हैं और अब हम इस पर color गिरा लेंगे देखिए घ्ले के लिए डू कलर में फिलाल गिराते हैं आलाकी दू कलर में देखिए दू कलर में जब प्रिंट किया जाता है तो इस बाग में जिस बाग में हमें दो कलर में करना है एक बाग को हमें टेप मार देना पड़ता है और दूसरे बाग को खुला रखना पड़ता है लेकिन चलिए हम आप लोगों को यह से ही दिखाते हैं कि यह किस तरह से कुछ काट इसका दो कलर में आ जाएगा आला कि उतन को थोड़ा साफ कर लेंगे और पूरी तरह से इसमें नेना देंगे लिए पूरी तरह से दो कलर में जो है वह आ चुका है मगर इस जो यह परकिरिया हम आप लोगों को दिखा रहा है इस परकिरिया के अनुसार कुछी काट दो कलर में आएगा और नहीं तो बाकी इसमें क्या होता है कि कलर जो है मिक्स हो जाता है दो कलर में करने के लिए आमें एक साइड में टेक मारना पड़ता है और एक साइड मे प्रिंट करना पड़ता है, चलिए हम आप लोगों को और कुछ बिखा देते हैं यहाँ पर, देखिए, तो कितना यह आपाता है, देखिए यह कुछ जम सारा है, यह बढ़ियां ही आ रहा है, जो दू कलर में हमारा, देखिए यहाँ पर, इसको अंगर अंगर अपर, और इसको हम चलाना शुरू करेंगे, तो यह लगभग, दो कलर में, अगर आप सही तरीके से चलाते जाएंगे, टेश्टेपर को, तो कलर मिक्स नहीं करेगा, और इस तरह से चलाने के लिए आपको थोड़ा कलर को गाड़ा रखना पड़ेगा, जैसा कि नाइट्रू हम डाल पर उसे धीला करते हैं, पतला करते हैं, तो इसमें सोड़ा आपको गाड़ा कलर रखना पड़ेगा, तो इस तरह से आप दो कलर में आसानी से प्रिंट कर सकते हैं, देखिए, यह किस तरह से हमारा जुआ है, दो कलर में प्रिंट, यह एक मुसल्मानी काड है, और दो कलर मे यहां देखिए दोस्तों जैसा की यह हमारा काड है यह दो कलर में आ रहा है जैसा कि हमने यहांपे दो यहाँ पे देखिए नीचे दूसरा कलर है यहाँ पे यह फ्रेम है हमारा और उपर दूसरा कलर है इसमें कलर को जरा गाढ़ा रखेंगे तो यह सई ढंग से आप जितना भी खीचना चाहें उस तरह से कुछ मिक्स होगा मगर कोई खास इसमें मिक्सिंग नहीं हो पाएगा और ट्रेस निकालते वक्त भी आप लोग देखिए इसमें टेकनिक यह दिया गया है कि जो यह हमारा उपर का पार्ट है और नीचे के पार्ट में थोड़ा दूरी दिया गया है देखिए यहाँ पे कि नीचे का कलर जो है नीचे रह जाएगा और उपर का कलर जो है उपर रह ज लाइन पर या उस अक्छर पर या उस मेटर पर और इस तरह से हम आसानी के साथ तो उसमें वह टेप मारने वाले में क्या होता है कि हमें एक ही काड को दो बार प्रिंट करना पड़ता है अगर इसमें देखिए ये थोड़ी सी टेक्निक आपनाने के साथ ही हम बहुत ही बेतरीन ढंग से इसका प्रिंट कर सकते हैं दो कलर में जो की देखने में भी बहुत सुन्दर लगेगा और ये एक यूनिक भी होगा तो जैसा कि आप लोगों ने देखा इसमें ये दोनों मेटर में बीच के मेटर में थोड़ा आप लोग ट्रेस निकालते वक्त डिफरेंस राख देंगे तो ये जो आमारा उपर का कलर है उपर रह जाएगा और नीचे का बुलू कलर है बुलू कलर हो जाएगा और हम आसानी स इसे निकाल सकते हैं, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, देखिए इधर भी बहुत सारे काड हैं, जो कि डवल कलर में ही प्रिंट किये गए हैं, थोड़ा यहाँ पे अंधेरा है, देखिए मैं आप लोग को यहाँ पे देखिए, यहाँ पे और भी सारे काड हैं, जो कि हमने print किये हैं अभी तो इस तरह से आप लोग भी double color में थोड़ी सी technique अपना कर इसे double color में print कर सकते हैं यह एक musulmani card है और थोड़ी सी technique के साथ आप लोग बहुत ही better quality दे सकते हैं तो चलिए दोस्तों जैसा कि हमने हमारे जो समझाने का idea था मुझे लगता है कि आप लोग समझ गए होंगे और इसी के साथ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम हमारा मनोबल बढ़े और इससे जुड़े हुए हम और भी वीडियो और टेकनिक आप लोगों को देते रहें तो चलिए नमस्कार और सब्सक्राइब कीजिए हमारे में चैनल को हम फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार